Heavy duty company fitted single distributor valve देने लगी है।
टॉप
लिंक के three point automatically depth and draft control bar के साथ में आती ड्यूटी कंपनी फिटेड पंचानवे केजी का फ्रंट बम्पर ऑफर कर dual acting hydraulic balance type power steering मिल कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में हाइड्रोलिक और पावर स्टीयरिंग के अंदर देख सकते हैं डुअल डुअल पंप भी ऑफर।
में हैवी आते हैं दी है, अब कम है,
नमस्कार दोस्तों, आज की फिर एक न्यू फ्रेश वीडियो में हम लेकर आए हुए हैं चालीस एच पी सेगमेंट के अंदर इंडिया में सबसे कम फ्यूल कंजप्शन करने वाला काफ़ी ज़्यादा रिलायबल और एक बेस्ट ट्रैक्टर।
कर दिए हैं।
तो चलिए हम आज का ये full detail review video start करते हैं कुछ डिफरेंट फीचर्स के साथ में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले बदलाव की यदि हम बात करेंगे तो यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में पावर स्टीयरिंग और हाइड्रोलिक के अंदर यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा शानदार परफॉर्मेंस करने वाली डुअल पंप जो है अब आपको इस ट्रैक्टर में ऑफर करने लगी है कंपनी। और इस ट्रैक्टर का ये जो इंजन है आप देख सकते हैं इंडिया के अंदर यदि हम बात करेंगे इस कंपनी की तो काफ़ी ज़्यादा ट्रस्टेड ब्रांड है इंडिया के अंदर, जो कि एयर कूल्ड इंजन बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा सक्सेस माने जाते हैं। यहाँ पर जो है यदि हम स्टीयरिंग की बात करेंगे तो इस ट्रैक्टर में जो आपको dual acting hydraulic balance type power steering मिल जाती है, जो कि स्टीयरिंग के सेगमेंट में सबसे ज़्यादा स्मूथ और शानदार तरीके से लंबे समय तक वर्क करने के लिए जानी जाती है। और दोस्तों यदि इस ट्रैक्टर के यदि हम फ्रंट बम्पर की बात करें तो पहले जो कंपनी आपको इस ट्रैक्टर में फ्रंट बम्पर ऑफर करती थी पचहत्तर केजी का heavy duty front bumper offer करती थी, बट कंपनी ने जो है अब आपको इस ट्रैक्टर में फ्रंट बम्पर पंचानवे केजी का ऑफर कर दिया है। साथ ही इस ट्रैक्टर के यदि हम फ्रंट एक्सल की बात करेंगे तो इस ट्रैक्टर में जो आपको heavy duty company fitted straight forward यानी कि सीधे वाले जो है कंपनी आपको एकदम इस ट्रैक्टर में फ्रंट एक्सल ऑफर करती है। और ये जो एक्सल है नॉन एडजस्टेबल होते हैं, मतलब इन एक्सलों को अपन नॉन एडजस्ट नहीं कर सकते। साथ ही यहाँ पर जो है अब आपको इस ट्रैक्टर में हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग के अंदर कंपनी ने बड़ा कर दिए हैं इस ट्रैक्टर के पंपों को। तो यहाँ पर जो है इस ट्रैक्टर की लिफ्ट जो है बेस्ट तरीके से वर्क करे उसके लिए कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में देख सकते हैं हाइड्रोलिक के अंदर काफ़ी बड़ा जो है आपको इस ट्रैक्टर में हाइड्रोलिक ऑयल फिल्टर भी प्रोवाइड कराया हुआ है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में बारह वोल्ट दो किलो वाट तक की सेल्फ स्टार्टर मोटर मिल जाती है। साथ ही दोस्तों इस ट्रैक्टर में जो यदि हम बैटरी बॉक्स की बात करेंगे तो इसमें जो है आपको आइसर का डेलिकेटेड बैटरी बॉक्स मिल जाता है, जो कि आपको इस ट्रैक्टर के फुट स्टेपर से ठीक आगे की तरफ रखा गया है। इस ट्रैक्टर में जो आपको इंडिया के काफ़ी ज़्यादा ट्रस्टेड ब्रांड एक्साइड कंपनी की बारह वोल्ट पचहत्तर ए एच के साथ में आने वाली बैटरी मिलती है। और दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा और फीचर्स दिखाता हूँ इस ट्रैक्टर के जो डिफरेंट वाले हैं। यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं अब आपको जो है इस ट्रैक्टर के ये डीजल फिल्टर आते हैं, डुअल डीजल फिल्टर, इसको भी कंपनी ने जो है यहाँ पर चेंजेस कर दिए हैं। अब जो है थोड़ी सी डिफरेंट डिज़ाइन के साथ में इस ट्रैक्टर के डुअल डीजल फिल्टर आते हैं, जो कि बॉश कंपनी के मेड इन इंडिया के साथ में आपको इस ट्रैक्टर के डुअल डीजल फिल्टर मिल जाते हैं। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में वाटर स्प्रेडर की पोजीशन, साथ में यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर का इंजन ऑयल फिल्टर मिल जाता है। और इस ट्रैक्टर में वही इंडियन ट्रैक्टर इंडस्ट्रीज के अंदर काफ़ी ज़्यादा सक्सेस वाला जो है आपको इस ट्रैक्टर में three stage oil bath pre type air cleaner offer करता है आइसर। और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में अल्टरनेटर जो है इस ट्रैक्टर के बोनट के अंदर रखा जाने लगा है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में बारह वोल्ट छत्तीस ए एच का <clears throat> जो है अल्टरनेटर मिल जाता है, जो कि बैटरी को काफ़ी अच्छे से चार्ज करता है।
और इस ट्रैक्टर में जो आपको फ्यूल इनलाइन पंप मिल जाता है, यहाँ पर जो आपको बॉश कंपनी के फ्यूल इनलाइन पंप के साथ में इस ट्रैक्टर का इंजन आता है। और दोस्तों यदि हम इस ट्रैक्टर में इंजन की बात करेंगे तो उनतीस सौ पैंतालीस सी सी का four stroke direct injection naturally aspirated diesel engine मिल जाता है, जो कि पाँच सौ चालीस से लेके बाईस सौ स्टैंडर्ड रेटेड आर पी एम तक वर्क करता है। इस ट्रैक्टर में जो आपको चालीस H P category three cylinder air cooled engine मिल जाता है। इस ट्रैक्टर में जो है आपको यदि हम बात करेंगे एक्चुअल इंजन जो है आपको अड़तीस एच पी का मिलता है, बट ये जो ट्रैक्टर है चालीस एच पी सेगमेंट के अंदर काफ़ी ज़्यादा इंडिया में मार्केट को जो है कैप्चर करता चला जा रहा है। इस ट्रैक्टर में यदि हम फ्रंट लुक की बात करेंगे तो आइसर का जो है आपको इस ट्रैक्टर में फ्रंट लुक मिल जाता है डेलिकेटेड, जो कि आइसर अपने हर एक ट्रैक्टर का में ऑफर करती है। फ्रंट में जो है आपको आइसर का डेलिकेटेड लुक मिल जाता है, दो हेलोजन लाइट मिल जाती हैं, लोगो मिल जाता है और इस ट्रैक्टर की पांच ग्रूम क्रोम जो है ग्रिल मिल जाती है, जो कि इस ट्रैक्टर की फाइव स्टार रेटिंग के साथ में आती हैं। और यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में यदि हम राइट तरफ की बात करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में आइसर तीन सौ अड़सठ की थ्री डी में बैजिंग मिल जाती है। साथ ही ये जो ट्रैक्टर है फाइव स्टार रेटिंग के साथ में आता है, तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में फाइव स्टार रेटिंग की बैजिंग मिल जाती है। और रिसेंटली कंपनी ने जो है आपको इस ट्रैक्टर में देख सकते हैं सुपर प्लस के साथ में इस ट्रैक्टर को लॉन्च कर दिया है, जिससे इस ट्रैक्टर की पावर जो है काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो चुकी है पहले के मुकाबले। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में फाइबर का टूल बॉक्स ऑफर करता है आइसर, जो कि फेंडर से अटैच किया गया है। ब्रेक लाइट और इंडिकेटर की बात करेंगे तो पहले की तरह जो है आपको इस ट्रैक्टर में सेम ब्रेक लाइट और इंडिकेटर का परफेक्ट कॉम्बिनेशन मिल जाता है। यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में पावर स्टीयरिंग की बैजिंग मिल जाती है। दोस्तों ये तो थी अब इस ट्रैक्टर के ऑल ओवर लुक की बात। हम बात करेंगे अब इस ट्रैक्टर के और भी ज़्यादा फीचर्स की। राइट तरफ में जो है आपको सेम स्टिकर सेम बैजिंग मिल जाती दोनों तरफ में। और टायर की यदि हम बात करें दोस्तों तो इस ट्रैक्टर में जो आपको गुडईयर के टायर ऑफर करता है आइसर। और इस ट्रैक्टर का जो आपको अगला टायर मिल जाता है छः बाई सोलह के साथ में इस ट्रैक्टर का अगला टायर आता है। और पिछले टायर की यदि हम बात करेंगे तो इसमें भी जो आपको गुडईयर का टायर मिल जाता है। इस ट्रैक्टर में जो आपको पिछला टायर तेरह छः अट्ठाईस के साथ में उपलब्ध कराती है कंपनी। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो आपको इस ट्रैक्टर में इंजन से कनेक्ट करके इस ट्रैक्टर का फुट स्टेपर दिया जाता है। और प्लेटफॉर्म जो है आपको इस ट्रैक्टर में आइसर का डेलिकेटेड प्लेटफॉर्म ऑफर करता है आइसर। फ्यूल टैंक कैपेसिटी जो है आपको इस ट्रैक्टर में ऑलमोस्ट पचास लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है। और इस ट्रैक्टर का जो साइलेंसर है आपको एग्जॉस्ट टाइप मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी नॉइसेशन के लिए जाना जाता है। अब हम बात करेंगे इस ट्रैक्टर में ऊपर की तरफ के फीचर्स की। उससे पहले आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। यदि हम इस ट्रैक्टर में स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन के अंदर बात करें तो इस ट्रैक्टर में जो आपको दो सौ अंठावन और एक सौ नवासी किलोवाट का इंजन के अंदर स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन मिल जाता है। और पी डी यू के अंदर जो है पच्चीस दशमलव आठ का स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन मिल जाता है। चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं इस ट्रैक्टर के ऊपर की तरफ। ऊपर की भी बात करेंगे हम इस ट्रैक्टर में ऊपर जो है क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं आपको इस ट्रैक्टर में। तो थोड़ा सा पहले तो मैं स्टीयरिंग काट लूँ।
इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में यदि हम इस ट्रैक्टर के इन्फॉर्मेशन की बात करेंगे तो यहाँ पर जो आपको इस ट्रैक्टर में बड़े से मीटर में लाइव आर पी एम की इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, साथ में समय की इन्फॉर्मेशन, टोटल ट्रैक्टर कितने घंटे चला है, fuel efficiency, battery service reminder, tractor का ऑयल टेम्परेचर और साथ में ट्रैक्टर के टेम्परेचर जैसी इन्फॉर्मेशन आपको इस ट्रैक्टर के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में मिल जाती है। और इस ट्रैक्टर का जो मिरर है काफ़ी शानदार जगह में प्लेस किया गया है, जिससे आपको जो पीछे की तरफ की विजिबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा शानदार मिलने वाली है। और पहले तीन सौ अड़सठ में आपने इस तरह की स्टीयरिंग नहीं देखी होगी, एकदम गोल वाली प्लेन जो है स्टीयरिंग आती थी, बट आइसर ने जो है इस ट्रैक्टर की स्टीयरिंग को भी देख सकते हैं टोटली चेंज कर दिया है। पाँच सौ संतावन टाइप जो है आपको इस ट्रैक्टर में स्टीयरिंग मिल जाती है। यहाँ पर जो है आपको इसमें नॉब मिल जाती है, जिससे आप इस ट्रैक्टर को एक बार में फुल्ली काट सकते हो। और यदि हम इस ट्रैक्टर में ड्राइवर के राइट तरफ की बात करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर के नंबर ऑफ गियर जो है चार मिल जाते हैं, इसी में जो है आपको रिवर्स का गियर मिल जाता है। लेफ्ट तरफ की यदि हम बात करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में लो हाई का गियर मिल जाता है, साथ में यहाँ पर जो है पाँच सौ चालीस स्टैंडर्ड आर पी एम में वर्क करने वाला पी टी ओ लीवर मिल जाता है। मोबाइल चार्जिंग जैसी कनेक्टिविटी के लिए यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में U S B mobile charging connectivity with mobile storage box के साथ में आता है। साथ ही इस ट्रैक्टर में जो आपको ब्रेकिंग मिलती है, oil immerse disc brake offer करता है आइसर तीन सौ अड़सठ में। ये जो है आइसर का आप टॉप मॉडल देख रहे हैं। क्लच की बात करेंगे तो इस ट्रैक्टर में जो है आप डुअल क्लच मिलती है, इसी से जो है आप इस ट्रैक्टर का ट्रांसमिशन और पी टी ओ ऑपरेट करते हैं। अब हम आपको इस ट्रैक्टर के लाइव आर पी एम साथ में टर्निंग रेडिएशन को चेक कराएंगे। आर पी एम की बात कर लेते पहले तो बाईस सौ रेटेड आर पी एम तक इस ट्रैक्टर का इंजन वर्क करता है। टर्निंग रेडिएशन अड़तीस से चालीस एच पी की कैटेगरी के अंदर काफ़ी अच्छा रखता है ये ट्रैक्टर, काफ़ी शानदार टर्निंग रेडिएशन है। इंजन कटअप लीवर जो है कंपनी ने रिसेंटली चेंजेस करके ठीक स्विच के नीचे कर दिया है, ये भी काफ़ी अच्छा फीचर है, बदलाव जो किया है आइसर ने इस ट्रैक्टर में। चलिए अब हम बात करेंगे इस ट्रैक्टर में पीछे की तरफ के फीचर्स की। दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इसी तरह की वीडियो हम आपके लिए हमेशा लाते रहते हैं। इस ट्रैक्टर का जो पैसेंजर ग्रैब हैंडल है काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी ऑफर करता है आइसर। और जो इस ट्रैक्टर के मतलब मडगार्ड हैं, काफ़ी अच्छे मडगार्ड यहाँ पर दिए हुए हैं जो कि पड़विंग करते समय नहीं बुझने वाले। पीछे की तरफ से यदि हम इस ट्रैक्टर में लुक की बात करेंगे तो आइसर का जो है आपको इस ट्रैक्टर में डेलिकेटेड लुक मिल जाता है। और अब हम बात करते हैं पीछे की फीचर्स की, तो यहाँ पर जो आपको टॉपलिंग के अंदर पॉइंट मिलते तीन पॉइंट मिल जाते हैं automatically depth and draft control bar के साथ में। साथ ही यहाँ पर जो आपको ट्रैक्टर में heavy duty company fitted single distributor ball भी मिलने लगा है, ये जो है पहले नहीं मिलता था। यहाँ पर जो आपको ट्रैक्टर में दो लीटर तक का वाटर स्टोरेज मिल जाता है। साथ में यहाँ पर जो आपको ट्रैक्टर में रिफ्लेक्टर की पोजीशन मिल जाती है। और इस ट्रैक्टर के फेंडर ना फैलें इसलिए यहाँ पर जो है आपको ट्रैक्टर में हैवी ड्यूटी पाइप अटैच करके दी जाती है, जिससे अब इस ट्रैक्टर के फेंडर जो है नहीं फैलते। और दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको बताया एल ई डी लाइट जैसी कनेक्टिविटी के लिए सॉकेट बार भी दिया गया है जिससे आप एल ई डी लाइट जैसी कनेक्टिविटी ले सकते हैं। साथ ही इस ट्रैक्टर में यदि हम पी टी ओ की बात करें तो इंडिया में आइसर का इकलौता ही ऐसा ट्रैक्टर है जिसमें आपको अड़तीस एच पी के इंजन के साथ में पैंतीस दशमलव एक एच पी का मल्टी गियर स्पीड के साथ में आने वाला काफ़ी ज़्यादा तगड़ी परफॉर्मेंस करने वाला पी टी ओ ऑफर करता है आपको इस ट्रैक्टर में। और दोस्तों इस ट्रैक्टर में एक चीज़ और बता दूं, अभी हिच नहीं लगी हुई है, कंपनी हिच भी लगा के देती है आपको इस ट्रैक्टर में, जो कि कंपनी फिटेड होती है। यहाँ पर जो आपको इस ट्रैक्टर में हाइड्रोलिक के अंदर देख सकते हैं, चेन नहीं बल्कि स्टेप बार ऑफर करता है अब आइसर आइसर के तीन सौ अड़सठ मॉडल में। और यहाँ पर जो आपको इस ट्रैक्टर में नंबर प्लेट के लिए देख सकते हैं, पहले से प्रोविजनल करा के देती है कंपनी। साथ ही दोस्तों इस ट्रैक्टर में यदि हम बैकलाइट की बात करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको इस ट्रैक्टर में गोल वाली बैकलाइट ऑफर करता है आइसर, जो कि नाइट में काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी आपको देने वाली है। और दोस्तों इस ट्रैक्टर में जो आपको लिफ्ट कैपेसिटी मिलती है बारह सौ से पंद्रह सौ के जी की बेहतर क्षमता वाली लिफ्ट कैपेसिटी ऑफर करता है आइसर। तो दोस्तों ये थी आइसर के रिसेंटली लॉन्च आइसर तीन सौ अड़सठ फाइव स्टार रेटिंग के साथ में आने वाली ट्रैक्टर का फुल डिटेल रिव्यू वीडियो। आशा करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब। जय जवान जय किसान।